हाल ही में केंद्रे परियावरन मंत्राले ने FCA यानी Forest Conservation Act 1980 के तहट उलंगन से निपटने के लिए नई गाइडलाइन्स लागू की थी क्या ये गाइडलाइन्स जंगल को बचाने में प्रभावी हैं इन गाइडलाइन्स के बारे में गोन्यू संबादाता साधिक अतिवारी ने परियावरन अधिवक्ता संजय उपाधे से खास बात चीट की आसान शब्दों में हर एजनसी जो वन भूमी का इस्तिमाल करना चाहती है या वन भूमी को डाइवर्ट करना चाहती है उसे ऐसा करने से पहले फॉरिस्ट क्लियरंस लेना जरूरी होता है बिना क्लियरंस मिले या इस प्रक्रिया के दौरान ही अगर कोई एजनसी वन भूमी पर अपनी परियोजना शुरू करती है तो उसे सरकार को सिर्फ थोड़ा सा जुर्माना भरना पड़ता है और उसके बाद वो अपना काम जारी रख सकती है मौजूदा नियमों के अनुसार या जुर्माना NPV यानि Net Present Value पर अधारित होता है Well, Net Present Value essentially is the valuation done for a piece of forest land which is diverted So the valuation is based on the density of the forest The more the density, the higher value of that forest NPV का मूल्य 5.8 लाख से 10.4 लाख प्रती हेक्टेर के बीच होता है नई गाइडलाइन्स में ये जुर्माना NPV का 5 गुना तक हो सकता है पर वन भूमी की कीमत तै करना और एको सिस्टम को पहुचाएं नुकसान की रुपयों से भरपाई करना कितना ठीक है अन्पीवी को कई पर्यावरन कारे करता जंगलों की कीमत तै करने का काफी खराब तरीका मानते हैं इसका सीधा अर्थ होता है पैसे के बदले वन भूमी खरी दी जा सकती है इस कीमत में एको सिस्टम का मूल्यांकर नहीं किया जा सकता क्यूंकि एक बार अगर पेड काट दिये गए तो व्रिक्षा रोपन के बाद भी खोया एकोसिस्टम वापस नहीं आता संजाय उपाध्याय का कहना है कि वन भूमी की बजाए ऐसे प्रोजेक्ट के लिए बंजर भूमी का इस्तेमाल किया जा सकता है नहीं गाइडलाइंस का मकसद था FCA का उलंगन रोकना पर वो ऐसा करने में नाकाम रही है हाला कि सरकार का दावा है कि नई गाइडलाइंस बहतर है क्योंकि अब जुर्माने के तौर पर एंपीवी का पांच गुना लिया जाएगा पर हकीकत में ये खबर ज्यादा अच्छी नहीं है I call it pernicious trade argument, you know, you cannot allow an illegality or perpetuate an illegality and then call it an incentive. I mean, it's absolutely unthinkable why anybody would call it progressive. I mean, not as an incentive to go and be more perverse and an incentive to go and divert more and then be happy, happily coming under the cover of these guidelines. These guidelines ought to be the last resort. It ought to be catering to genuine defaults, not willful default. बिना forest clearance लिये काम शुरू करना एक अच्छी परमपरा नहीं है, इस पर भी जुर्माना देकर काम हो जाना, forest clearance ना लेने का महज शौटकट है. अगर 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 तो FCA कानून कितरा महत्वपून बचता है? Well, then scrap the Forest Conservation Act. If the government really doesn't want it, then it should scrap it. Because it was, if you look at the history of why Forest Conservation Act was brought in the first place in the mid-70s, after a constitutional amendment of bringing forest into, you know, the concurrent subject. The whole idea was to have an oversight and a check on a forest entity which was getting diverted at a large scale by the state government. So, the entire rationale of getting FCA was to arrest that kind of mindful diversion. Now, if the government today feels that that is an obstruction and impediment for the forest which allow us to breathe properly, then scrub the Forest Conservation Act. Where is the need? Sanjay Upadhyayi के स्तर्क में दम है कि अगर FCA 1 भूमी को बरबाद होने से रोकने में नाकाम है, तो फिर इस कानून का कोई मतलब ही नहीं है. Sadeka Tiwari, Go News. Sadeka Tiwari, Go News. Sadeka Tiwari, Go News.